हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल में फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम हमने का मतलब पिछले वीडियो में हमने जो चकली का प्रीमिक्स बनाया था, उसी प्रीमिक्स से हम अब चकली बनाने जा रहे हैं और वो भी एकदम क्रिस्पी वाली। तो ये भी वीडियो टिप्स और ट्रिक्स से भरी पड़ी है, तो इसीलिए आप एक सेकंड भी इस वीडियो का मिस मत कीजिएगा। और मैं आपको बता दूं, इस ये जो चकली है उसको जो उसको जो उसको रोल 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 करते हैं ना, उस प्रोसेस का मुझे नाम नहीं पता, पर जो उसको सर्कल सर्कल ऐसे करते हैं ना, वो उस वीडियो में मैंने किया है। तो उस मेहनत के लिए आप अगर मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब तो कर ही दीजिएगा, उसके साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिएगा और मेरे इस मेहनत के लिए मेरे वीडियो को लाइक, comment और share भी कर दीजिएगा। तो चलिए, मैं मैं बहुत एक्साइटेड हूँ, I can't retain the excitement. तो चलिए अब हम चकली की तरफ जाते हैं।
तो दोस्तों, हमने यहाँ चकली का आटा लिया है और ये मैंने वन एंड हाफ लिया है, उसके तीन पार्टीशंस की किए हैं, यानी ईच हाफ किलो का बोल है मेरा। और फिर हम मतलब ईच हाफ किलो के लिए हमें लगभग वन एंड हाफ बड़ा टीस्पून तीखा लाल डालना है, एवरेस्ट का तीखा लाल। तो यहाँ आपके, आपको कितना ज़्यादा स्पाइसी चाहिए उस पर ये निर्भर करता है। और फिर हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, पर तभी भी मैं बता देती हूँ कि ये वन एंड हाफ टेबल स्पून डालना है हमें ईच हाफ किलो के लिए, हर एक आधे किलो के लिए। तो हमने अभी डाल लिया है और इसमें हम डालेंगे अजवाइन एक बड़ा टेबल स्पून और फिर हम डालेंगे इसमें तिल एक बड़ा टेबल स्पून। तिल तो चकली में बहुत कॉमन होते हैं, इसलिए डालना तो ज़रूरी है। और यहाँ मैंने गर्म पानी तब तक उबाल ले रही हूँ इस मिक्सचर में डालने के लिए। तब तक मैंने मिक्सचर को अच्छे से एकजीव कर लिया है। फिर हम इसमें डालेंगे गरम तेल। तो हर एक आधे किलो के लिए लगभग दो बड़े टेबलस्पून हमें तेल लेना है। और गरम तेल को डालना इस ऐसे तरीके के फ्लोर में, हम इसे मराठी में मोहन घालना भी बोलते हैं। और इस तरीके से गरम तेल डालने के बाद हम इसमें गरम पानी डालेंगे। तो तीन कप यानी वन एंड हाफ कप किलो के आटे के लिए हमें लगेगा तीन बाउल ऑफ वाटर अप्रॉक्सीमेटली।
तो पर ये थोड़ा थोड़ा डालना है, एकदम से ही नहीं डालना है। थोड़ा थोड़ा करके अच्छे से मिलाना है, चमचे से मिलाना है, क्योंकि ये जो मिक्सचर है वो गर्म होता है। और थोड़ा सा हाफली मिलाने के बाद, थोड़ा सा पानी डालने के बाद हम इसको वैसे ही रखेंगे थोड़ी देर के लिए, आधे घंटे के लिए गूंदेंगे नहीं, और ढक्कन ढक के रख देंगे हम इसको। इस तरीके की, इस तरीके से ही गूंद के, हाफली गूंद के रखेंगे और फिर आधे घंटे बाद फिर इसको गूंदेंगे इस तरीके से अच्छे से हाथ से। तो तब तक ये ठंडा भी हो जाता है और अच्छे से सॉफ्ट भी हो जाता है। मतलब ये जो तेल और पानी है ना, इस फ्लोर में अच्छे से मिक्स हो जाता है, एब्जॉर्ब हो जाते हैं तब तक, तो ये सुपर सॉफ्ट हो जाता है। और तभी भी आपको ये थोड़ा सा ड्राई लगे तो आप इसमें पानी डाल सकते हैं आपके ज़रूरत के अनुसार। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हमें ये नेड करना है। और ये मैंने इसको अच्छे से मल लिया है और इसका इस तरीके से एक सिलेंड्रिकल ट्यूब जैसा एक शेप बनाना है। फिर इसको चकली के जो चकली मेकर है उसमें डाल देना है। हाँ, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब मैं बना रही हूँ चकली। तो चकली दे, बनाते देखना ये बहुत ही सेटिस्फाइंग सीन है और मैं अभी इसको पहली बार ट्राई कर रही हूँ। मुझे कमेंट्स में बस ज़रूर बताइएगा कि मेरी चकली ये मैं कैसे बना रही हूँ। और ये देख सकते हैं आप, एकदम इजीली निकलता है क्योंकि हमारा जो डो है वो बहुत ही सॉफ्ट है। और ये देखिए प्रूफ कि ये मैं ही बना रही हूँ। तो आप भी इस दिवाली होममेड चकलियाँ ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए अब हमने चकलियाँ बना ली हैं, तो अब हम इसे डीप फ्राई करेंगे गरम तेल में। बट बी केयरफुल, आप देख सकते हैं हमें इसे डीप फ्राई करना है और हल्के हाथों से डालें। थोड़ा सा आपको यहाँ पे सावधान रहना होगा गरम तेल से। और ये आपको ट्वीज़र से किसी भी टिश्यू या पेपर के पेपर पर डाल सकते हैं ताकि ये इसका जो तेल है ये एब्जॉर्ब हो और खाते वक्त तेल तेल ना लगे। तो चलिए हमारी चकलियाँ तैयार हैं।
तो ये जो आपने अभी देखा वो स्वर्गानंद था। एक फूडी को इससे ज़्यादा और क्या चाहिए आप बताइए। तो इसीलिए मैं आपको बार बार बोल रही हूँ, ये चकली की रेसिपी आप इस दिवाली ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप, आपकी जो चकली है वो मेरे टिप्स और ट्रिक्स से कैसे बनी। तो मिलते हैं अगले ऐसी ही चटाकेदार वीडियो के साथ। तब तक बाय।